Hey guys welcome to Wealth Dekho मेरा नाम है देव और आज के इस वीडियो में हम लोग एक और SmallCase का रिव्यू करने वाले हैं जिसका नाम है growth at a fair price. जी हाँ, वीडियो को शुरू करने से पहले बताना चाहूँगा SmallCase के ऊपर एक पूरी सीरीज बना रहे हैं, काफ़ी सारे वीडियोस बना चुका हूँ, इन सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक प्लेलिस्ट के रूप में मिल जाएगी, तो सारे वीडियो को यार जरूर देखिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिएगा इस वीडियो को करते हैं शुरू। तो गाइस ये वाला जो SmallCase है growth at a fair price, ये बेसिकली विनमिन कैपिटल का है। आप सभी लोगों को पता होगा कि जो विनमिन कैपिटल है वो प्राइमरी एडवाइजर है SmallCase का, और इनके जितने भी SmallCase है वो सारे के सारे फ्री एक्सेस है, मतलब आपको यहाँ पे कोई भी फीस नहीं देनी पड़ती, आपको सिर्फ एक सौ अट्ठारह रुपए देने पड़ते हैं, वो भी आपको SmallCase को देने पड़ते हैं। तो गाइस इसके अंदर वो सारी की सारी कंपनियां इंक्लूडेड है जिनका बेसिकली फंडामेंटल स्ट्रांग है, लेकिन उसके साथ साथ सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि उनका जो वैल्यूएशन है वो बेसिकली फेयर वैल्यूएशन है, मतलब जिस प्राइस के ऊपर आप खरीद रहे हैं उतनी ही उनकी प्राइस होनी चाहिए, ना ओवर वैल्यूड है ना अंडर वैल्यूड है। अगर गाइस इसके मैं मिनिमम इन्वेस्टमेंट कैप की बात करूं तो बिगनर वालों के लिए यार बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सिर्फ थर्टीन थाउजेंड रुपीज का यहाँ पे इन्वेस्टमेंट है। सीएजीआर की बात करूं तो गाइस पांच साल का इक्कीस परसेंट सीएजीआर है, लेकिन हमें सीएजीआर को नहीं देखना है। हम तो हम लोग देखते हैं कि ये लॉन्च हुआ था बेसिकली यहाँ पे, अ, टू थाउजेंड सिक्सटीन में। जी हाँ, टू थाउजेंड सिक्सटीन में हुआ था अराउंड मार्च अप्रैल के अराउंड। तो गाइस आप देख सकते हैं उस टाइम पे किसी ने अगर सौ रुपए इन्वेस्ट किए थे, एक किए थे SmallCase इंडेक्स के अंदर और एक किया था जो स्मॉल कैप कंपनी है उसके इंडेक्स के अंदर। तो आप देख सकते हैं दोनों को अगर कंपेयर करेंगे तो एक ने सौ का टू सेवेंटी नाइन बना दिया और एक ने सौ का टू जीरो एट बना दिया। तो इस तरह से आप यहाँ पे रिटर्न कंपेयर कर सकते हैं। अगर आप सीएजीआर देखेंगे तो थोड़े से कंफ्यूज हो जाएंगे, क्योंकि कोविड के बाद में जितने भी स्टॉक्स यहाँ से गिरे थे वो इतनी हाइट से ऊपर उ-, उठे हैं कि सीएजीआर आपको हमेशा यहाँ पे ज्यादा दिखाएगा। अब गाइस बात करते हैं इसकी रीबैलेंसिंग की। रीबैलेंस की बात करें तो ये भाई क्वार्टरली बेसिस पे यहाँ पे रीबैलेंस होता है। विंडमिल जो कैपिटल है वो क्वार्टरली बेसिस पे यहाँ पे इसको बेसिकली रिव्यू करती है और स्टॉक के अंदर कोई भी चेंज करना होता तो वो आपको अपडेट कर देती है। सो चलिए गाइस मैं आपको प्रैक्टिकल दिखाता हूं कि मैंने कितना इन्वेस्टमेंट किया था और उसके क्या रिटर्न्स है। तो मैंने यहाँ पे नाइनटीन अप्रैल को इन्वेस्ट किया था, ये वीडियो बना रहा हूँ जुलाई में, मतलब ये हो गया अपना अप्रैल मई जून जुलाई, मतलब ऑन ऑन एवरेज चार महीने हो गए। चार महीने भी खत्म होने में अभी I think दस दिन और बाकी है। तो गाइस यहाँ पे आप नाइनटीन अप्रैल को इन्वेस्ट किया था और मिनिमम कैप थर्टीन थाउजेंड की समथिंग था। फिर उसके बाद में ये रीबैलेंस हुआ था सत्रह जून को, फिर वापस मैंने थोड़ा सा और अमाउंट इन्वेस्ट किया क्योंकि सारे स्टॉक्स यहाँ पे नए आ गए थे रीबैलेंस के टाइम पे। फिर वापस मैंने थोड़ा सा और अमाउंट इन्वेस्ट किया। तो अब देखते हैं इसकी ट्रैक करते हैं परफॉर्मेंस क्या परफॉर्मेंस है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने पहले स्टार्टिंग के अंदर सिर्फ थर्टीन थाउजेंड समथिंग इन्वेस्टमेंट किया था और उसके बाद में जब रीबैलेंस होने के बाद में नेक्स्ट टू नेक्स्ट मंथ मैंने दो बार इन्वेस्ट किया था। तो गाइस मैंने यहाँ पे थर्टी नाइन थाउजेंड के समथिंग इन्वेस्टमेंट किया है, उसका करंट रिटर्न अभी तक फाइव सिक्स फोर फाइव का है। इसमें से मैंने जब रीबैलेंस हुआ था तब सेल आउट हुए थे कुछ स्टॉक्स जिसमें सेवन नाइंटी फाइव का मुझे यहाँ पे रिटर्न मिल चुका था। तो अगर आप मेरे स्टॉक्स के यहाँ पे देखेंगे इन्वेस्टमेंट वैल्यूज के अकॉर्डिंग देखेंगे तो आप देखेंगे शुरू के जो एक दो तीन चार पाँच, पाँच जो स्टॉक्स है वो प्रॉफिट के अंदर है और लास्ट के जो टू स्टॉक्स है वो भी माइनस के अंदर है, लेकिन माइनस में भी इतने ज्यादा नहीं है। देखो SmallCase की ना सबसे अच्छी खास बात मुझे यही लगती है SmallCase के अंदर आप टोटल वैल्यू देखते हो। अगर आप एक एक स्टॉक को देखेंगे तो कभी-कभी आप डर जाते हैं कि यार ये स्टॉक्स तो माइनस में चल रहा है, लेकिन आप हमेशा ओवरऑल देखते हो कि ओवरऑल चलो ठीक है ये प्रॉफिट दे रहा है कि नहीं दे रहा है। तो सबसे अच्छी खास बात SmallCase की मुझे यही लगती है कि आपको बेसिकली म्यूचुअल फंड की तरह दिखता है कि हाँ चलो ठीक है यार रिटर्न तो दे रहा है, कम से कम माइनस में तो नहीं जा रहा। तो गाइस ये जो लास्ट रिव्यू है जैसे 16 जून को हुआ था, अब 16 सितंबर को होने वाला है, तो अभी ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है, खाली 15 दिन हुए हैं बेसिकली, मतलब ए, ए, डेढ़ महीना हो गया बेसिकली। अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो डेफिनेटली इन कंपनियों के अंदर कर सकते हैं, या आप सितंबर की वेट कर लीजिए, उसके बाद में आप इस SmallCase को यहाँ पे चूज कर सकते हैं। लेकिन बेस्ट थिंग है जो भी beginners हैं उनके लिए बहुत ही अच्छी चीज़ है ये वाली SmallCase, क्योंकि एक तो इन्वेस्टमेंट अमाउंट भी कम है और यहाँ पे आपको फ्री एक्सेस मिल जाता है। So guys hope you like this video, please subscribe our channel. अगर आपके कोई भी डाउट्स है कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर मेंशन कीजिए। Thank you guys, thank you very much.